अपने मन मर्जी सेल्फ मेडिकेशन जिसकों कह सकते हैं मेडिकल से दवाया ले ले लेते हैं लेकिन नहीं जानते कि इसकी वज़े से कभी-कभी बहुत ही हनीकारक उनके लिए वह हो सकता है इसलिए किलिप मेरा बनाने का मकसद ही है कि आप लोगों तक वह बाते करू कि कौन सी मेडिसिन हम लोगे जनरल कॉमन सिंटम्स में जो है दे सकते हैं और कौन सी मेडिसिन बिलकुल नहीं देना है आवायट करना है तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों जो भी कॉमन प्रॉब्लम से जैसे के दर्द होता है सर्दी है वुखार है कॉंस्टिप की या फीवर की यानि दर्द है या किसी किसम का बुखार है तो दोस्तों याद रखिए ऐसे में आप पूरे नाइन मंद तक फर्स्ट ट्रैमिस्टर से लेकर नाइन मंद तक अगर जितना कोशिश हो सकते हैं पैरे सिटमल का अगर यूज करते हैं तो यह सबसे बेस्ट है सब सबसे सेफ है सबसे सहल है सबसे अच्छा है इसके अलावा जितनी भी मेडी सीन है दोस्तों उसको गयनेकुलोजिस्ट जो एकसपर होते हैं वह अपने बहुती एहत्यात के साथ जो है तो देते हैं उनके प्रेक्टिस के साब से लेकिन सबसे सेफ अगर देखा जाए तो वह है paracetamol आप paracetamol को कैसे देना है वो आप लोग जो है तो as a situation as a condition आपको देखना है और अपने patient को देखना इंशोड इतना याद रखे कि paracetamol is best in safe और safe in pregnancy यह हमेशा जितनी भी nine month की जो periods होता है time होता है उसमें बहुत अच्छा माना जाता है इसके अलावा आपको क्या नहीं देना इसमें दर्द में आपको एनेसाइटी जो ड्रक्स होती उसको बिलकुल नहीं देना इसके अंदर इसको बहुत खास तबज्जे याद रखे क्योंकि medical पर कोई बंदा जब जाता है कि दर्द की दवा दो दर्द की गोली दो तो जाहिड सी बाते medical store वाले उनको जो है counter पर ऐसी दवा दे देते हैं जो की एनेसाइटी में होती है और जो pregnant women के लिए हनीका रख हो सकती इस लिए अब खयार रखें कि आपको क्या देना है क्या आपको नहीं देना है अब बात करते हैं दोस्ते हम cough and cold की तो देखें ये cough and cold के अगर बात करेंगे तो पहले trimester के अंदर हम लोग को satrygeon का थोड़ा सा वायट करना है खासकर जो plain expectorans, जिसको हम कह सकते हैं, उस तरह की medicine हम इसमें दे सकते हैं, और 7 इन से थोड़ा 1 जो ट्राइमिश्टर होता है, उसमें हम इतियात करना चाहिए, और जो उसके बाद का ट्राइमिश्टर है, उसमें डेस्टर, मितारफन वगिरे के जो है, तो हमको इतियात, के अंदर हमको maintain करना होता है लेकिन यह जो कि सेफ है प्रेग्नेंसी के अंदर कॉंस्टिपेशन अगर होता है तो उसमें पैरफिन लिक्वीड जो आता है या डूफेलेक वगेरे या सब गोल यह सब सेफ है लेकिन जो हेवी होता है वह इसमें आवाइट करना चाहिए जो है तो देखते हैं कि पेश्न को हो जाती है प्रेग्नेंसी के अंदर तो उसमे जो है लैबिटलौल एक सेफ ड्रक्स माना जाता है इसके अलवा निफिवेडेमीन है उसके अलवा जो मतलब इसके अलाब दौस्तों आफ्शू मेटीज नेपरॉमेन यह सब स़ई है लेकि certain वगेरे medicine ने यह बिलकुल नहीं दी जाती यह बिलकुल नहीं दी जाती इसको याद रखिआ और और hypertension pregnancy में होना बहुत सारी बहुत common है हमारे आसपास के माहुल के अंदर इसमें क्या-क्या चलता है दोस्तों इसके अंदर ёр快 ? ठाइन एक औरigible इथर में तो यह हम जाती है safe refearm острॉcity डिजिज ऐसक्षांशियंव है तो जाती है ऀर आप इसमें क्याब रकना sy और इस तरॉक टर वْ इससन और परेजिनोंवाइट इसमें सबसे चीज याद रकिए इस ऐखिए ऑस तोshore परेजिनोंओ 되게 मैसे और लेकिन याद रखिए फंस ट्रैमिस्टर में आपको हैंस परान जो है नहीं देना है आप बात करतें दोस्तों ब्रोंकिल अस्तम अगर किसी को है तो और ब्रोंकोडायलेटर्स ओरल इन्हौल इस्ट्राइट्स वगिर इसमें दी जाती है लेकिन बहुत ही याद रखें आपको इस्ट्राइट्स और फिंटर इस्प्रे वगिर इसमें बिल्कुल नहीं देना है और साथी बात करतें दोस्तों पेप्टिकल सर की पेप्टिकल सर अगर प्रेगनंसी में होता है तो बात करतें जनरल प्रेटिस में ओमीप्राजोल रेनिटेडिन बहुत तेजी से बहुत ज करना एक तो थाक्टर उसके लिए कुछ रानी के हिकमत बता देते हैं लेकिरS 14 बना चाहिए com ऐसी female safe होती हैं अब बात करें दोस्तों बहुती हैं टोपिक के उपर vaccines के तालुक से pregnancy में वैक्सिन जो तो आप जानते होगे कि टीटी के इंजेशन लगाया जाता है टीटी वैक्सिन लगाया जाती टीटेनस की जो कि थर्ड मंत के अंदर सेवन मंत के अंदर यानी के पूरी प्रेगनसी में दो तीन मरतबा इसको लगाया जाता है और अभी टाइफट की वैक्सिन भी एहम रिक्वेस्ट आप लोगों से करना चाहोगा कि जो pregnant women होती है वो या घरवाले कभी भी किसी डॉक्टर पर जाते हैं प्रेगनसी के दोरान किसी छोटी या बड़ी तकलीफ को लेकर तो सबसे पहले इस बात तो कहे दे कि वो pregnant है इस बात को आप अच्छे से याद रखे क्या होता है शर्मा शर्मी पेशन्ट जो है सामने अगर जेंस डॉक्टर जो आम अवा में उनको भी थोड़ा बहुत फायदा होई जाएगा और जो जेनरल प्रेटिशनर है जो मेडिकल इस्टोर्ण उनको भी बहुत फायदा होगा इस टॉपिक से आपको अच्छे समझ में आ भी गई होगी कि लिए तो लाइक तो बनता है और चैनल को सब्सक्रा